हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सभी सैनिकों के लिए, सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए 8वें पे कमीशन के ऊपर जो अभी लेटेस्ट अपडेट आ रहा है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, 8वां पे कमीशन जो है 7th Pay Commission के एग्जैक्टली 10 साल बाद जो है लागू होता है। जैसे छ-, छठा पे कमीशन था, 7th Pay Commission, अब 8वें पे कमीशन का टाइम आ चुका है। और लगभग लगभग हर जगह ये डिस्कशन हो रहा है कि 8th Pay Commission कब से लागू किया जाएगा। इसी को लेके दोस्तों आज का अपडेट है <clears throat> जहाँ पे 8th Pay Commission को लेकर जो है राज्यसभा में एक लेटर लिखा गया था और उस लेटर का रीज़न क्या है उसके बारे में बात करते हैं। और सभी लोगों को अब खासकर केंद्रीय कर्मचारी, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, सभी जवानों के लिए जो है 8th Pay Commission जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा सैलरी की बढ़ोतरी होती है। उसी को लेकर दोस्तों जो है अभी राज्यसभा में क्वेश्चन पूछा गया था। वैसे तो काफ़ी लोग जो है आपस में डिस्कस करते रहते हैं। दोस्तों हम आज की वीडियो में बात करेंगे कि अभी क्या इस लेटर में है और क्या-क्या इसमें बातें की गई हैं। दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, इसमें अभी ये लेटेस्ट लेटर लिखा गया है और ये 8th Pay Commission को लेकर government of India, ministry of finance को लिखा गया है। और इसमें जो है whether the ministry of finance be please to state, इसमें कुछ और भी मुद्दे हैं जिसमें कि जो the pay and pension of central employees increase by just 42%, whereas over the same period the per capita income of country has climbed to 111%। तो एक तो ये था। दूसरा जो मेन क्वेश्चन जिसको कि हम डिस्कस कर रहे हैं वो है आपका 8वें पे कमीशन का। तो 8वें पे कमीशन के लिए दोस्तों ये आप लेटर, अ, ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। इसमें लिखा गया है कि whether as recommended by last 3 central pay commission, और खासकर जो 7th Pay Commission में जो रिकमेंड किया गया था कि पीरियोडिकली जो है central government employees की जो है सैलरी बढ़ेगी, उसके बारे में ये बात की गई है कि future pay revision should be done when D A D R reaches 50% और more than basic pay to neutralise the impact of inflation. जो इन्फ्लेशन का इफेक्ट है उसको कम करने के लिए जो है जो रेगुलर इंटरवल पे जो है पे कमीशन की रिपोर्ट बैठती है, क्या वो लागू हो रही है? As the rate of D A D R is projected to cross fifty percent. और उसके पीछे रीज़न भी यही है कि जो डी ए डी आर जो मिल रहा है, जो मिलने वाला है, जो प्रोजेक्शन है, वो 50 परसेंट जो है क्रॉस कर जाएगा। कब? जनवरी 2024। इसका मतलब यह है कि अब टाइम आ चुका है कि 8th Pay Commission का गठन होना चाहिए और 8th Pay Commission गठन के बाद से जो केंद्रीय कर्मचारी हैं उनकी सैलरी बढ़नी चाहिए। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन थे जो कि राज्यसभा में पूछे गए थे और इसका जो जवाब आया हुआ है, अगर हम जवाब की बात करें दोस्तों तो डीए का तो जैसा कि आप जानते हैं कि डीए ऑलरेडी अभी जो जुलाई जून महीने का जो एआईसीपीएन के आंकड़े आए थे उस हिसाब से जुलाई का जो पेमेंट है, जो डीए है वो तय हो चुका है। लेकिन 8th Pay Commission के लिए जो राज्यसभा से अपडेट आया हुआ है उसमें ये कहा जा रहा है कि अभी ऐसा कोई भी प्रपोजल नहीं है और इसके ऊपर अभी कोई बातचीत नहीं चल रही। दोस्तों जो भी 8th Pay Commission के ऊपर लोग कह रहे हैं कि गठन हो रहा है, ये जो हमने बात की ये राज्यसभा की तरफ से जो लेटर आया था उससे बात की है, उसके बेसिस पे जो है अभी तक इसके ऊपर कोई भी चर्चा नहीं है। और इसको आप, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको आप ऑनलाइन ज़रूर चेक करें और उसके बाद ही अपना कोई डिसीजन लें। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी, आ, पूर्व सैनिकों के लिए, सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए और साथ ही साथ जो है जवानों JCOS के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.